omshanti. तो आज भट्टी का तीसरा दिन है और आज का स्वमान क्या है? Halchal में भी Achal रहने वाली मैं अंगद समान Achal अडोल आत्मा हूँ। और आज की सुबह की क्लास का विषय भी क्या बताया था? Halchal में Achal. लेकिन स्पीकर का नाम कुछ और बताया था और उपस्थित कोई और है, है ना? तो Achal है ना? हाँ, कि Halchal में आ गए तो पास हो गए आप सभी। <laughs> तो हमारे बीच में है हमारे आदरणीय राजयोगी भ्राता छोटेलाल भाई जी। एक हाथ हिलाकर हम आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि स्पीकर चेंज क्यों हुआ, क्योंकि जितने बड़े हस्तियां होती हैं उनके पास अचानक कोई ना कोई जिम्मेवारियां आ ही जाती है। तो उन्होंने हमें फ़ोन किया, फला फला कारण से हम नहीं आ सकते, तो फिर हमने आपके लिए दूसरे स्पीकर का इंतज़ाम किया, ठीक है ना। तो हमारे भ्राता जी भी Halchal में Achal रहने वाले हैं। न सिर्फ इतना, लेकिन हमारे भ्राता जी का अलौकिक जन्म भी आपके ही हरियाणा धरती से हुआ है। हाँ, लौकिक जन्म भले राजस्थान की धरती में हुआ है, लेकिन अलौकिक जन्म हरियाणा फरीदाबाद से हुआ है और वहीं से आप मधुबन घर में समर्पित हुए हैं। लगभग 42 वर्ष हो गए हैं आपको इस मधुबन धरनी में रहते हुए। सॉरी, 42 वर्षों से ज्ञान में है और 37 वर्षों से समर्पित है यहाँ पर। यहाँ पर मुख्य रूप से आंगन की सिक्योरिटी और रात्रि क्लास के लिए स्पीकर अरेंज करना, ये आपकी मुख्य सेवाएं हैं। लेकिन बाबा का हर बच्चा बाबा के ज्ञान पर पूरा हक रखता है और अपने रीति से ज्ञान योग की अनुभूति करता है, धारणाएं जीवन में लाता है, तो सेवा के लिए अवसर खुल जाते हैं। तो आप अपने ही ज्ञान योग की गहरी अनुभूतियों के आधार से पूरे देश भर में योग भट्टियाँ कराने के लिए भ्रमण करते रहते हैं। न सिर्फ देश में लेकिन विदेश की धरनी में भी नेपाल, बांग्लादेश, मॉरिशस आदि आदि स्थानों पर आप जाकर आए हैं। तो आज हमारे सामने आप इस विषय को प्रस्तुत करेंगे अपने अनुभव के आधार से। Halchal में भी हम अपनी स्थिति अचल कैसे बनाकर रखें, जिसको बाबा कहते हैं परिस्थिति चाहे कुछ भी हो पर स्वस्थिति अचल अडोल रहे। तो सुनते हैं भ्राता जी से।
omshanti. हम सभी देख रहे हैं कि जैसे जैसे अंत का समय समीप आता जा रहा है तो संसार में हलचल बढ़ती जाएगी और भी बढ़ती जाएगी आगे चलकर। तो हलचल तो बढ़ेगी, लेकिन हमें ये देखना है कि जितना उधर हलचल अधिक, इतना ही हमारी स्थिति अचल अडोल बनती जाए। तभी हम स्वयं भी हलचल के प्रभाव से अनेक आत्माओं को मुक्त रख सकेंगे और हम भी उनसे सेफ रह सकेंगे, हैं। क्योंकि जो स्वयं हल अचल अडोल है वही दूसरों को अचल अडोल बना सकेगा। तो बाबा तो हम सभी को रोजाना भिन्न भिन्न तरीके विधि मुरलियों में बताते ही रहते हैं। यदि हम उनका प्रयोग कर चलें तो निश्चित रूप से हम अनेक हलचल की परिस्थितियों में रहते हुए हम अचल अडोल स्थिति बनाकर रख सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहली बात, जैसा कि बहन जी ने अभी बताया कि हम परिस्थितियों को तो नहीं बदल सकते, रोक सक नहीं सकते, लेकिन अपनी स्व स्थिति को श्रेष्ठ बनाकर रख सकते हैं। और बाबा के शब्द हैं कि बच्चे स्व स्थिति श्रेष्ठ है तो परिस्थितियां स्वतः ही बदल जाएंगी, आपके अनुकूल बन जाएंगी, आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगी। इसलिए हमें अपनी स्थिति को श्रेष्ठ बनाकर चलना बहुत बहुत ज़रूरी है। तभी हलचल के प्रभाव से हम स्वयं भी और अनेकों को मुक्त रख सकेंगे। तो कैसे बनाएंगे स्वस्थिति को श्रेष्ठ? रोजाना की मुरलियों में बाबा जो कुछ हमें इशारे देते हैं, और जब भी बाबा जो इशारा दे, शिक्षा दे, सावधानी दे, यदि हम तुरंत उसको अपने प्रैक्टिकल जीवन में करके चलते हैं अपना कर, तो उसमें एक बहुत बड़ी सफलता आप सहज अनुभव करेंगे। क्योंकि बाबा जो भी श्रीमत देते हैं वैसा बनने करने की शक्ति भी साथ साथ दे देते हैं, और जो आत्माएं उसी समय प्रैक्टिकल करती हैं उन्हें उस कार्य में सहज सफलता अनुभव होती है।
तो जहाँ स्व स्थिति श्रेष्ठ है तो परिस्थितियाँ कैसे बदल जाएंगी, एक अनुभव। एक भाई का फ़ोन आया, उसका कुछ मेडिकल का बड़ा एग्ज़ाम था, तो पहली बार वो दे रहा था, तो थोड़ा सा मन में हलचल थी उसके, है कैसा होगा पेपर, हम्म, क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हैं। तो मेरे पास फ़ोन आया, पूछा उसने क्या करें हम। मैंने कहा आप अपनी स्थिति को हलचल में नहीं लाओ और श्रेष्ठ स्वमान में श्रेष्ठ स्थिति में रहो, और इस निश्चय के साथ जब पेपर देने जाएं तो इस निश्चय के साथ पेपर देने जाना कि मैंने जो पढ़ा याद किया है वैसे ही प्रश्न मेरे से पेपर में पूछे जाएंगे। दूसरा कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ और सर्वशक्तिवान बाबा मेरे साथ है, इस निश्चय के साथ जाना। तो उसने ऐसा ही किया, बस स्थिति श्रेष्ठ स्थिति में रहकर मेरे से जो मैंने याद किया वैसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और अपने श्रेष्ठ स्वमान की सीट पर स्थित रहकर बाबा को साथ में रख के गया, और सचमुच वही क्वेश्चन आए जो उसने पढ़े थे, याद किया, और बाबा का आह्वान कर लिया, और बहुत ही अच्छा उसका पेपर हुआ और फर्स्ट डिवीजन से वो पास हो गया। तो देखो, ज्ञान की बातें तो आप सब क्लासेज में बहुत सुनते हैं और सुनते रहेंगे, हैं, लेकिन अभी समय आया है भिन्न भिन्न परिस्थितियों में ज्ञान और योग का प्रयोग कर विजयी बनने का। तो जो भी कुछ परिस्थिति समस्या हमारे सामने आए, हम वहाँ पर ज्ञान योग का प्रैक्टिकल में प्रयोग कर चलें तो अनेक परिस्थितियों को आप सहज पार कर सकेंगे, उनमें विजयी बन सकेंगे। एक और अनुभव, एक बार हम भोपाल गए थे भट्टी कराने के लिए, तो वापस लौट रहे थे, तो अहमदाबाद तक ट्रेन थी, वहाँ से फिर अपनी कोई गाड़ी आई थी उसमें आना था। तो अहमदाबाद में तीन घंटे का समय था, तो एक सेंटर पर हमने फ़ोन किया, थोड़ा समय है तो मैंने कहा फ्रेश होकर फिर जाएंगे। तो बहन जी कहती है भाई यहाँ तीन दिन से कंटिन्यू बरसात है, आप स्टेशन से आ पाएंगे या नहीं मैं ये कह नहीं सकती। मैंने कहा कोई बात नहीं बहन जी, अगर हो सका तो ठीक है, नहीं तो हम सीधे चले जाएंगे। तो मैंने वहीं से प्रयोग किया, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, सर्वशक्तिवान बाबा से शक्ति लेकर और प्रकृति को दान दे रहा हूँ, और हे प्रकृति देवी हम आपका सम्मान करते हैं, लेकिन मैं जब अहमदाबाद में पहुँचूँ तब वहाँ बरसात बंद हो जानी चाहिए।
और, और क्या सुन रहे थे, उसके बाद तीन दिन जब जोर की बरसात हुई तो यहाँ भी जोर की बरसात थी, यहाँ रास्ता टूट गया था। आबू रोड से माउंट आबू आने का रास्ता टूट गया था, पत्थर गिरे थे चट्टान, तो उस कारण रोड बंद था। और ये भी मुझे समाचार मिला, तो मैंने ये भी प्रयोग किया कि मैं जब बाबा वहाँ पहुँचूँ शांतिवन तो माउंट का रास्ता क्लियर हो जाना चाहिए। ऐसे वाइब्रेशन दिए पावरफुल, और बाबा को दिल से याद कर कहा स्वमान में स्थित होकर। अहमदाबाद हम पहुँचे सुबह साढ़े छः सात बजे, तो देखा तो बरसात बंद है वहाँ पर। सेंटर पर गए, फ्रेश हुए, वहाँ से दूसरी गाड़ी पकड़ी और शांतिवन पहुँचे। तो जब फ़ोन कर शांतिवन आ रहे थे, मैंने फ़ोन किया किसी भाई को शांतिवन में, तो वो कहता है भाई साहब उम्मीद है कि आज शाम को रास्ता क्लियर हो जाएगा। और उसी शाम को हमें जब पहुँचे शांतिवन तो पता चला कि रास्ता शुरू हो गया है और हम सीधा ऊपर ही आ गए। तो इसलिए स्व स्थिति को यदि हम श्रेष्ठ बनाकर चलते हैं तो परिस्थितियाँ स्वतः ही हमारे अनुकूल बन जाएंगी, हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगी। इसलिए स्थिति चाहे कैसी परिस्थिति हो, लेकिन स्थिति को डगमग नहीं होने दे। और इसके लिए बाबा ने बताया, आप सोचेंगे अंत में बन जाएंगे, स्थिति श्रेष्ठ बन जाएगी, नहीं, बहुत काल का अभ्यास यदि हमने किया हुआ है तो वो भी अंत में काम आता है। बहुत काल की स्थिति को श्रेष्ठ बनाकर, योग युक्त बनाकर हम चल रहे हैं तो अंत में वो आपको मदद करेगी, Halchal की परिस्थितियों से बचाएगी अचल अडोल स्थिति बनाकर रखने में। दूसरी बात, अचल अडोल स्थिति बनाकर रखने के लिए निश्चय बुद्धि बने, निश्चय बुद्धि बने। निश्चय तो हम सभी का है ही, तभी तो बाबा के बनकर उसकी श्रीमत पर चल रहे हैं, यहाँ पर बैठे हैं। लेकिन एक कैसी भी समस्या परिस्थिति आ जाए, लेकिन स्थिति Halchal में ना आए। बाबा के ऊपर फुल निश्चय, सर्वशक्तिवान भगवान मेरे साथ है। जो गीत में सुन रहे थे ना अभी, है ज़्यादातर भाई बहन समस्या आती तो क्या कहते, बाबा ये समस्या आ गई, वो समस्या आ गई, इसको ख़त्म करो उसको। नहीं, स्व स्थिति को श्रेष्ठ बना, एक पर भरोसा करके हम चले। वो किस, कौन हमें साथी बनकर साथ दे रहा है, याद करो। हम साधारण आत्मा नहीं है, सर्वशक्तिवान भगवान हमारा साथी बनकर साथ निभा रहा है। जहाँ वो साथ है तो वहाँ निश्चित रूप से विजय हुई पड़ी है। यज्ञ की हिस्ट्री में आप सबने सुना, हम्म, स्थापना के समय कितने विघ्न आए बाबा के सामने, दादियों के सामने।
जो सगे संबंधी थे, परिवार वाले थे लौकिक, वो विरोधी बन गए हैं। लेकिन बाबा कभी हलचल में नहीं आए। ये मेरा कार्य नहीं, ऊपर वाले का कार्य। उसने श्रीमत दी है, कुछ भी हो जाए हमें वैसे ही चलना है, चाहे कितने भी विघ्न आए। कभी हटे नहीं उस निश्चय से, हलचल में नहीं आए। एक माता का कुछ दिन पहले फ़ोन आया, वो स्कूल में टीचर थी, तो कई जो जानते हैं बहनें तो वो करती रहती है मेरे पास फ़ोन, कोई बात आती है, समस्या आती है, भाई जी ये समस्या है, आप तो वहाँ बाबा के कमरे में बाहर ही बैठे हैं आंगन में ही, ज़रा बाबा के कमरे में जाके मेरी ये समस्या बता देना बाबा को। ठीक है जी, हम तो आंगन में बैठे होते हैं, सिक्योरिटी की सेवा होती है दिन के समय। तो वहाँ से जाके बता दिया, बाबा फलाने सेंटर की बहन जी ने और ऐसे ऐसे बताया है आपको बतलाने को, ये समस्या है उनकी, तो क्या हो सकता है आप देख लेना। मैंने कहा बस हमने बता दिया, इधर बताया और उसका काम हो गया समझो है। तो एक माता का ऐसे ही फ़ोन आया, वो स्कूल में टीचर है, तो वो लंच में आई, चाय बनाई और पी के चली गई। नज़दीकी होगा स्कूल। शाम को फिर आई, उस पति बैंक में सर्विस करता है, शाम को पाँच बजे, और वो भी आया। तो जब दोनों के लिए चाय बनाने गई तो दूध जब लिया चाय के लिए दूध लेने गई तो दूध में देखा तो कुछ काला काला पड़ा हुआ है। तो ध्यान से देखा तो उसमें तो मरी हुई छिपकली पड़ी है। अब मरी हुई छिपकली का दूध की चाय पी लेना तो क्या हो गया, वो तो जहर हो गया ना। लेकिन वो माता बड़ी निश्चय वाली थी। जैसे उसने देखा और उसको तुरंत बाबा को याद कर भी कहा कि बाबा देख लेना मेरे को कुछ नहीं होना चाहिए। और उधर उसके बाद तुरंत मुझे फ़ोन किया, भाई जी ऐसे ऐसे हुआ है, आप थोड़ा बाबा कमरे में मेरे को पूछ के बताओ ना, मेरे को कुछ नहीं होगा ना। अब मैं उस समय गाड़ी में था, कहीं जा रहा था बाहर, तो मैंने कहा माता जी मैं तो अभी बाहर जा रहा हूँ कहीं भट्टी कराने की सेवा में। नहीं नहीं मेरे को अभी पूछ के बताओ बाबा से। ठीक है भाई, मोबाइल निकाला, बाबा सामने आ गए। तो मैंने कहा बाबा ये आत्मा ऐसे ऐसे पूछ रही है, ऐसे ऐसे हुआ है घटना, इनके साथ कुछ होगा तो नहीं ना। तो बस दो मिनट बाबा को याद कर कहा, बाबा से क्लियर टचिंग मिली, लाइन क्लियर है, हरी झंडी दिखा दी बाबा ने, कुछ नहीं होगा। मैंने फ़ोन कर उसको बताया, बड़ी माता खुश, बस एकदम निश्चय बुद्धि। और जब उसके पति को ये बात सुनाई तो वो बड़ा परेशान, डॉक्टर के पास चलो, ये चेक कराओ, वो चेक कराओ, कहीं कुछ हो नहीं जाए, ये नहीं हो जाए, वो नहीं हो जाए। माता ने कहा मेरे को कुछ नहीं होगा, आप निश्चिंत हो जाओ। और संबंधियों को बताया तो सब पीछे लगे, हम्म, भाई चेक करा लो। तो नहीं बोल, मैंने माउंट आबू वाले बाबा को पूछ लिया है, कुछ नहीं होगा मेरे को। और सचमुच उसको कुछ भी नहीं हुआ आज तक, ठीक।
तो ये सब क्या है? निश्चय बुद्धि विजंती। भले कैसी भी हलचल आ जाए, परिस्थितियां आ जाए, लेकिन कभी हम हलचल में ना आए, निश्चय बुद्धि बनकर चलें तो कदम कदम पर आपको उसकी मदद मिलती रहेगी और अचल अडोल स्थिति बनाकर चलते रहेंगे। निश्चय में भी क्या, देखो, एक निश्चय होता है देखने से भी, दूसरा होता है सुनने से भी, और तीसरा होता है प्रैक्टिकल अनुभव करने से। तो हम सुने, देखें भी, सुने भी, लेकिन जब प्रैक्टिकल जीवन में उसका प्रयोग कर चलते हैं तो एक पक्का निश्चय हो जाता है, अनुभव हो जाता है ना। तो अनुभवी को कोई हरा नहीं सकता। अनुभव सबसे बड़ी अथॉरिटी का काम करता है। इसलिए बाबा ने कहा अनुभवी मूर्त बनो। अनुभव अनेक विघ्न परिस्थितियों को पार करने की शक्ति देता है। इसलिए हम कोई भी बात सुने, लेकिन साथ साथ उसका सुनकर प्रैक्टिकल जीवन में प्रयोग कर चलेंगे तो निश्चित रूप से उसमें हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी। और अचल अडोल स्थिति बनाने के लिए हम कोई न कोई स्वमान का अभ्यास कर चलें। बाबा ने बहुत सारे स्वमान हमें दिए हैं। रोजाना की मुरलियों में वरदान में कोई न कोई स्वमान होता ही है। और अव्यक्त बाप दादा जब भी मुरली चलाते थे तो हर मुरली के पहले बाबा हमें अपने स्वमानों की याद दिलाते थे कि आज बाप दादा विश्व में चमकते हुए सितारे, light house, might house, master सर्वशक्तिवान आत्माओं से ऐसे ऐसे भिन्न भिन्न स्वमानों की स्मृति दिलाते और फिर बाबा कहते थे कि ऐसी ऐसी आत्माओं से भगवान मिलने के लिए आया। तो बाबा हमको किस नज़र से देख रहे हैं? मास्टर सर्वशक्तिवान, हाईएस्ट होलीएस्ट, पद्मा पदम भाग्यशाली। लेकिन हम अपने आप को क्या समझ कर चल रहे हैं? वो हर एक अपने आप से पूछ ले। भगवान जिस नज़र से हमें देखता है, यदि हम वैसा ही अपने आप को समझ कर चलें तो वो गुण, शक्तियां, महानताएं हमारे जीवन में आती चली जाएंगी। फिर संपूर्ण बनने में देरी नहीं लगेगी। है बाबा द्वारा दिए हुए स्वमानों में वो शक्तियां हैं। स्वमान अर्थात योग बल, बाबा के साथ बुद्धि योग है, वो शक्तियां हैं जिसके द्वारा असंभव को भी संभव किया जा सकता है। स्वमान से स्वयं से स्वयं को सम्मान मिलता है, बाबा से भी सम्मान मिलता है और दूसरों से भी सम्मान मिलता है। इतनी ऊंची पावर है स्वमान के पावरफुल वाइब्रेशंस के अंदर। स्वमान के पावरफुल वाइब्रेशंस के द्वारा आप वातावरण वायुमंडल को भी परिवर्तन किया जा सकता है। अभी देखो, मैं जैसे यहाँ आया, योग में बैठा, दो मिनट योग करने के बाद ऐसा लग रहा था जैसे कि यहाँ विशेष महान आत्माएं फरिश्ते बैठे हैं सभी, और एक ऊपर बहुत ही एक लाइट का पावरफुल जैसे कि वाइब्रेशंस का छत्र बना हुआ है। अब जहाँ पर सर्व शक्तियों की लाइट का पावरफुल छत्र हो, उसके अंदर कोई भी नेगेटिव परिस्थिति या वाइब्रेशन आ नहीं सकता, उसे प्रभावित नहीं कर सकता। इतनी बड़ी पावर है बाबा द्वारा दिए हुए सुमानों में। एक अनुभव इसके ऊपर भी, जब ये कोविड शुरू हुआ था तो सब जगह ज़्यादा हो रहा था, यहाँ भी काफ़ी हो गया था भाई बहनों को। तो सुखधाम में जो कोविड वाले भाई थे उनको सुखधाम में रखा था। तो हमारे कमरे में भी एक भाई को हो गया था, तो हमारे को भी उसके कारण डॉक्टर ने बोला कि भाई आपको भी क्वारंटाइन में रहना पड़ेगा सात दिन। चार लोग रहते हैं, हम एक को हुआ था तो एक नीचे चला गया था, दो को हमको बोला। तो अब डॉक्टर बोल रहा है तो भाई ठीक है, हमने चेक कराया, अपने को कुछ नहीं था, है? लेकिन अब डॉक्टर कह रहा है नहीं भले कुछ भी नहीं हो फिर भी आपको रहना पड़ेगा सात दिन क्वारंटाइन। ठीक है जी। तो हम सुखधाम में गए दो भाई। वहाँ जिस कमरे में हमको ठहराया गया, हमने फील किया जाती कि वहाँ के वाइब्रेशन बहुत नेगेटिव है। ये हमें बाद में पता चला, तो बाद में पता चला कि वहाँ जो कोई पहले से जो कोई भाई थे तो उनको भी कोविड था, उसमें ही हमको ठहरा दिया। तो जब वाइब्रेशन से पता चला तो मैंने उस भाई को बोला, शाम का समय था, सवा छः बज रहे थे, मैंने कहा भाई कुछ यहाँ के वाइब्रेशन ठीक नहीं लग रहे, हम पावरफुल योग करेंगे। मैंने कहा आधा घंटा। तो हम दोनों ने योग करना शुरू किया। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, सर्वशक्तिवान बाबा से शक्ति लेकर और इस कमरे में भी डाल रहा हूँ ताकि यहाँ के वाइब्रेशन बिल्कुल पावरफुल बन जाएं, नेगेटिव वाइब्रेशन ख़त्म हो जाएं, और पूरे सुखधाम के ऊपर भी वो पावरफुल वाइब्रेशंस डाल रहे हैं ताकि जो सुखधाम में कोविड वाले भाई बहन ठहरे हैं, हमारी ये शुभ भावनाएं कि वो जल्दी से जल्दी ठीक होके वापस अपने कमरों में चले जाएं। ऐसे हमने योग करना शुरू किया। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ और सर्वशक्तिवान बाबा से शक्ति लेकर इस कमरे में डाल रहा हूँ और पूरे सुखधाम के ऊपर डाल रहा हूँ। ऐसे हमने योग करना शुरू किया। जैसे जैसे हम योग करते गए, मैं अपना अनुभव बतला रहा हूँ कि ऐसा लग रहा था जैसे कि सर्वशक्तिवान बाबा से बहुत ही लाइट माइट की किरणें आ रही हैं और मुझ आत्मा से निकलकर चारों ओर कमरे में फैल रही हैं। और 10-15 मिनट के अंदर ही हम ऐसा अनुभव करने लगे कि पूरा कमरा जैसे कि लाइट और माइट से भर गया है, एकदम लाइट लाइट हो गई है और सुखधाम के ऊपर भी डाल रहे हैं। और आधा घंटे के बाद तो हम एकदम हल्के हो गए और बहुत ही पावरफुल वाइब्रेशंस कमरे के बन गए। और अगले दिन पता चला कोई भाई बतला रहे कि भाई यहाँ आज तक लगभग 20-25 भाई बहनें ठीक होकर वापस अपने कमरों में चले गए। तो ये काम तो सब ऊपर से ही हो रहा है, लेकिन हम सबको उसी योग हमारी स्थिति बनानी होगी। अगर हमारी स्थिति श्रेष्ठ है, स्वमान के पावरफुल किसी भी स्वमान में स्थित होकर हम चलते हैं, रहते हैं, तो वहाँ वातावरण वायुमंडल को भी परिवर्तन किया जा सकता है और अनेक आत्माओं को भी अनेक परिस्थिति समस्याओं के प्रभाव से मुक्त किया जा सकता है। तो इसलिए हम कहीं भी जाएं आएं कुछ भी करें, सदा अपने श्रेष्ठ स्वमान की सीट पर यदि स्थित होकर चलते हैं रहते हैं तो स्थान, परिस्थितियां, वातावरण, वायुमंडल स्वतः ही बदल जाएगा और हमारे अनुकूल बन जाएगा, हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। इसके साथ साथ अचल अडोल स्थिति बनाने के लिए हम सभी, ज्ञान तो हम सबको है, लेकिन ये प्रैक्टिकल में समझ कर चलें कि जिसको जो भी पार्ट मिला हुआ है वो मैं आत्मा फलाने का बाप, बच्चे, पति, पत्नी या बहन बनकर पार्ट बजा रही हूँ। रियल नहीं है हम, रियल में हम महान आत्माएं, श्रेष्ठ आत्माएं, लेकिन जिसको जो पार्ट मिला है वो पार्ट बजा रही हूँ। लेकिन क्या होता है, ज्ञान तो सबको है, लेकिन वो पार्ट को बजाते बजाते हम उस पार्ट को ही रियल समझ लेते हैं कि नहीं मैं ये ही हूँ। तो फिर उस पार्ट में जो भी उतार चढ़ाव, ऊपर नीचे परिस्थितियाँ बातें आती हैं, तो उनसे हमारी स्थिति भी Halchal में आ जाती है, डगमग होने लगती है। इसलिए हम ये समझ कर चलें कि हम ये पार्ट बजा रहे हैं। तो अभी कोई जैसे कि आजकल कुछ दिन अभी भी चल रही है शायद, है रामलीला हो रही है ना बहुत जगह है, तो अब कोई पार्ट बजाते बजाते ये समझ के चले कि मैं ही राम हूँ या रावण हूँ, वही ड्रेस में सदैव रहे तो क्या कहेंगे लोग उसको, हैं कि भाई इसको कुछ हो गया है, हैं भाई वो तो पार्ट था ना हमारा, है पार्ट पूरा हुआ तो ओरिजिनल रूप में हम आ जाएं जो पहले थे। ऐसे ही सदैव याद रहे कि हम जो भी वर्तमान में हम सबको, किसी का बाप, किसी का बच्चा, किसी की बहन का जो भी पार्ट मिला है वो हम पार्ट बजा रहे हैं। रियल में हम महान आत्माएं, श्रेष्ठ आत्माएं, ये समझ कर चलें तो किसी भी प्रकार की परिस्थिति के Halchal के प्रभाव से हम मुक्त रहेंगे, सबसे न्यारे रहेंगे, एक बाप के प्यारेपन की अनुभूति सहज कर सकेंगे। इसके साथ साथ हम जैसे ही एक गीत है ना अपना, जहाँ हमारा मन होगा वहाँ हमारा तन होगा, है? तो मन के अंदर जो भी हमारे विचार चलते हैं, संकल्प चलते हैं, हम समझ लो वैसा हमारे अपने सूक्ष्म शरीर का हम निर्माण कर रहे हैं। जैसा संकल्प आते हैं हमारे मन में, वैसा ही हमारे वातावरण वायुमंडल बनता है, सूक्ष्म शरीर का निर्माण होता है उससे। तो जो संकल्प हम निरंतर करते रहते हैं, वैसा समय, वातावरण, वायुमंडल, सिचुएशन, परिस्थितियां वैसे क्रिएट होती रहती है, पैदा होती रहती है, बनती रहती है। एक मनोवैज्ञानिक डॉक्टर क्लास करा रहे थे, उन्होंने अपनी क्लास में बात बताई, बात थोड़ी सूक्ष्म और गहराई की है। जो संकल्प आपके मन में बार बार आता है, अब हर एक चेक करना अपने आप को, सारे दिन में कौन से विचार, कौन से संकल्प मेरे मन में बार बार अधिकांश निरंतर आते रहते हैं। जो संकल्प आपके मन में बार बार आता है, इससे सिद्ध हो, होता है कि आप उस दिशा में आगे बढ़ रहे हो। अब हर एक अपने आप को पूछ ले कि हमने लक्ष्य तो रख लिया फरिश्ता निरंतर योगी बनने का, और विचार कौन से चल रहे हैं? क्या वैसे ही विचार चल रहे हैं हमारे मन में? तभी उस लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे ना। लक्ष्य तो इतना ऊंचा रखा और विचार चल रहे हो धंधे दोरी के, इधर उधर के, दुनियावी व्यर्थ के, कैसे उस लक्ष्य को प्राप्त कर सके, कैसे उसमें सफल होंगे? इसलिए जो लक्ष्य रखा है वैसा ही चिंतन, वैसे ही संकल्प, वैसे ही विचार हमारे मन के अंदर चलने चाहिए, क्योंकि हमारे एक एक संकल्प में क्रिएटिव एनर्जी है, रचनात्मक शक्ति है वैसा बनने करने की, जो भी हम संकल्प कर रहे हैं। तो हमें ये ध्यान देकर चलना होगा कि जैसे जैसे हम पुरुषार्थ करके अपनी संपूर्ण स्थिति के समीप पहुंच रहे हैं, वैसे वैसे हमारे एक एक संकल्पों में वो सिद्ध होने की पावर आती जा रही है, वैसा बनने करने की शक्ति आती जा रही है। यदि उस समय वैसे श्रेष्ठ स्थिति में कमजोर नेगेटिव संकल्प आने की मार्जिन कम होती है, लेकिन अनेक जन्मों का संस्कार है, किसी कारण आ गया तो स्थिति श्रेष्ठ है, वो संकल्प साकार हो गया तो वहाँ एक समस्या खड़ी हो जाएगी, विघ्न पैदा हो जाएगा। इसलिए ध्यान देकर चलें कि हम जो बनना करना चाहते हैं हम वही सोचें, जो नहीं चाहते वो हम ना सोचें।
क्योंकि नेगेटिव संकल्प ही, व्यर्थ के विचार ही हलचल का कारण बनते हैं। तो सदा अपने विचारों को समर्थ, शक्तिशाली बनाकर चलें। जो भी आपने जीवन में लक्ष्य रखा है कि मुझे ऐसा बनना ही है, मुझे ऐसा करना ही है, अमृत वेले आंख खुलते ही उस दृढ़ संकल्प को, पावरफुल पॉजिटिव संकल्प को अपने अंतर मन में भर दें। कम से कम नौ बार उठते ही वो संकल्प कर लें तो निश्चित रूप से उस समय हमारा अंतर्मन शांत और खाली होता है, तो उन विचारों को सहज ही स्वीकार कर लेगा और फिर वैसा बनना करना हमारे लिए सहज और सरल हो जाएगा। एक छोटा सा अनुभव, एक भाई का फोन आया, कैसे हमारे मन के विचारों का प्रभाव हमारे मन, शरीर और कार्यों पर पड़ता है, ताकि हम अपनी संकल्प शक्ति की वैल्यू को जाने पहचाने उसको नेगेटिव होने से बचा सके, सदा समर्थ, शक्तिशाली, पॉजिटिव, पावरफुल बनाकर चल सके। कहने लगा, भाई जी मैं 25 साल से ज्ञान में चल रहा हूँ, मेरे सामने एक बड़ी समस्या आ गई है, हमारे को हमारे बच्चों ने घर से निकाल दिया है। अब बच्चे भी ज्ञान में चलने वाले, माँ बाप भी ज्ञान में चलने वाले। हमने पहली बार सुना कि भाई ऐसा व्यवहार उनके साथ हुआ, तो मैं भी सोचने लगा इनको क्या जवाब दें। तो दो मिनट बाबा को याद कर कहा कि बाबा ये आत्मा ऐसे से पूछ रही है, क्या जवाब दिया जाए। तो बाबा से टचिंग मिली, बच्चे इनसे पूछो क्या आप लोगों ने कहीं कुछ गलत तो नहीं सोचा था। तो मैंने कहा भाई याद करो, आप लोगों ने कहीं कुछ गलत तो नहीं सोचा था। तो एक मिनट में सोच कर कहता है कि हाँ, हम सोचते थे कहीं बच्चे घर से नहीं निकाल दें तो कुछ पैसा जमा करके रख लो, तो जो सोचा वही हो गया उनके साथ। तो ये बड़ी सूक्ष्म प्रक्रिया है, इसलिए जो हम बनना करना चाहते हैं हम वही सोचें, जो नहीं चाहते वो हम ना सोचें। तो कैसे अपने विचारों को महान बनाएंगे? विचार महान बनते हैं स्वमान के अभ्यास से, ज्ञान के मनन चिंतन से, विचार सागर मंथन करने से विचार महान बनते हैं। और जहाँ विचार महान है तो स्थिति को महान बनाना, श्रेष्ठ बनाना, अचल अडोल बनाना सहज और सरल हो जाएगा। और परिस्थितियों में विजयी बनने के लिए, अचल अडोल स्थिति बनाने के लिए कम से कम चार घंटे हमारा योग का चार्ट अवश्य होना चाहिए एक दिन का, अमृत वेले से रात्रि तक, दो घंटा बैठ के दो घंटा कर्म करते हुए।
तो आप कहीं परिस्थिति समस्याओं के लेवल से फिर ऊपर उठ जाएंगे। वो बातें, समस्या, परिस्थिति आपकी स्थिति को प्रभावित नहीं करेंगी। यदि कम योग का चार्ट है तो वहाँ पर प्रभावित होने की मार्जिन है। तो कैसे बनाएंगे चार घंटे योग का चार्ट? बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं शॉर्ट में बतला रहा हूँ। बातें तो आपने बहुत सुनी होंगी, सुनते रहेंगे क्लासेज में, लेकिन मैं ज़्यादातर प्रैक्टिकल के प्रयोग बतला रहा हूँ। अगर आपने जीवन में परिवर्तन चाहते हैं, प्रोग्रेस चाहते हैं, तो मुझे इस बात के ऊपर एक संदेश भी याद आया। अव्यक्त बाप दादा का संदेश का सार यही था एक लाइन में कि परिवर्तन ही प्रगति का साधन है। परिवर्तन ही प्रगति का साधन है, उन्नति का साधन है। जब भी बाबा जिस बात में हमें कुछ परिवर्तन का इशारा दे, यदि हम तुरंत वैसा करके चलें तो निश्चित रूप से प्रगति उन्नति समाई हुई है। तो उसके लिए तीन अभ्यास अपने योग के चार्ट को चार घंटे के आप पाँच छः घंटे आठ घंटे का भी आप बना सकते हैं, अगर ये तीन अभ्यास डेली की दिनचर्या में आप करके चलते हैं तो। पहला अभ्यास, आज मुझे सारे दिन में कम से कम पचास लोगों को आत्मा के रूप से देखना है। जो भी सामने आए, ये भी आत्मा, वो भी आत्मा, वो भी आत्मा। यहीं आप अच्छे तरह से अभ्यास कर सकते हैं इस चीज़ का, क्योंकि यहीं पचास से ज़्यादा लोग बैठे हैं। एक दूसरे को जब भी देखो, ये लक्ष्य डिसाइड कर लो कि मुझे यही देखना है, बस आत्मा को ही देखना सारे दिन में। और एक दिन में ही अभ्यास करके आप अनुभव करेंगे कि आप लगेगा आपको कि योग करना नहीं पड़ेगा, योग लगा हुआ है, हम उड़ रहे हैं जैसे कि है, सब कुछ करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी आंखें जो कुछ देख रही हैं, मन तुरंत वैसा ही संकल्प करना शुरू कर देता है और वैसी हमारी स्थिति बन जाती है। तो जैसी दृष्टि वैसी वृत्ति बनी, वैसे विचार बनेंगे, और जैसी वृत्ति वैसी स्थिति बन जाती है। दूसरा अभ्यास, आज मुझे सारे दिन में कम से कम पचास बार अशरीरी बनने की प्रैक्टिस करनी है। पाँच दस पंद्रह मिनट का बाद जब भी स्मृति आए, दो मिनट के लिए, एक मिनट के लिए बिंदु बन जाओ, निराकारी बन जाओ, अशरीरी बन जाओ। क्या होगा इससे कि हम जैसे ही अशरीरी बनते हैं, निराकारी बनते हैं, तो सहज ही आत्मा इस देह और देह की दुनिया के सब प्रकारों के प्रभाव से मुक्त होकर उस सर्वशक्तिवान भगवान की छत्र छाया के नीचे आ जाती है। और जिनके ऊपर सर्वशक्तिवान भगवान की छत्र छाया हो, उसका संसार में कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, कोई परिस्थिति समस्या उसको प्रभावित नहीं कर सकती।
इसलिए भी अभ्यास करके देख सकते हैं। तीसरा अभ्यास, स्वयं को फरिश्ता समझो और दूसरों को फरिश्ते रूप में देखकर चलो। मैं इस तन में अवतरित हुआ फरिश्ता हूँ। फरिश्ते अर्थात डबल लाइट, मैं आत्मा भी लाइट और मेरा शरीर भी लाइट। फरिश्ता अर्थात सर्व के प्यारे, सर्व से न्यारे। फरिश्ता अर्थात जिसका इस देह और देह की दुनिया से कोई रिश्ता ना हो, बुद्धि से। जो बहुत सारी बातें बताई है फरिश्ते की परिभाषा में, तो वो भी हम चेक कर लें। फरिश्ता अर्थात विश्व कल्याणकारी, फरिश्ता अर्थात संपूर्ण पवित्र आत्मा, फरिश्ता अर्थात सर्व के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रख के चलने वाली आत्मा। तो उन सब बातों को सामने रखते हुए कि मैंने अपने आप को कितना फरिश्ता स्थिति बनाई है अपनी, उसी स्थिति में स्थित किया है। क्योंकि फरिश्ते के आगे कोई विघ्न परिस्थिति ठहर नहीं पाएगी, क्योंकि वो इस संसार से परे की स्थिति है। तो ये तीनों अभ्यास यदि आप विधि पूर्वक करके चलते हैं सारे दिन में, उसके बाद आप अनुभव करेंगे कि आपको योग लगाना नहीं पड़ेगा, लगा रहेगा। सब कुछ करते जैसे कि सबसे न्यारे एक बाप के प्यारेपन की अनुभूति कर सके। तो कैसे जहां हमारा चार घंटे या उससे अधिक योग का चार्ट है, तो आप समस्या परिस्थितियों के लेवल से ऊपर उठ जाते हैं। एक अनुभव, एक माता सेवाधारी मेरे पास आई, या पांडवन के आंगन में ही हम होते थे उस दिन हमें भी, तो मैं कहीं जा रहा था उस दिन भट्टी कराने की सेवा में, तो माता जी बोलने लगी, भाई साहब मेरी ये समस्या, वो समस्या, वो समस्या, आठ दस समस्याएं गिना दी, मैं क्या करूं। तो मैंने कहा माता जी मैं अभी कहीं बाहर जा रहा हूँ पाँच दिन के लिए, तो आप ऐसा करो तब तक आप दो घंटा बैठ के दो घंटा कर्म करते योग कर लो पाँच दिन तक, और पाँच दिन के बाद आप मेरे से मिलना। तो बोले ठीक है। मैं बाहर चला गया, माता जी योग करती रही, दो घंटा बैठ के दो घंटा कर्म करते, और पाँच दिन के बाद जब मैं वापस आया तो मिलने के लिए आई तो पूछा बोलो माता जी क्या समस्या है। तो माता जी कहती है भाई साहब मेरी तो कोई समस्या ही नहीं है। तो समस्याएं कहाँ हैं, क्यों ज़्यादा हैं? जहाँ हमारा बाबा से योग कम है अथवा नहीं है, वहीं ज़्यादा समस्या है। तो हम अपने योग के चार्ट को बढ़ाएं तो सब समस्याएं स्वतः ही समाप्त होती चली जाएंगी। तो स्वतः ही हलचल के प्रभाव से आप मुक्त होते जाएंगे। और अचल अडोल स्थिति बनाने के लिए हम अपनी दृढ़ता को कभी भी कम नहीं होने दें।
हम अपनी दृढ़ता को कभी कम नहीं होने दें। जो भी आपने संकल्प रखा है, लक्ष्य रखा है जीवन में, जो करने का या बनने का, उसको बार बार रिवाइज करें कि मुझे ऐसा बनना है, ये मेरे जीवन का लक्ष्य है। तो बाबा ने तो कहा ये बच्चे, दृढ़ता ही सफलता की चाबी है, दृढ़ता ही सफलता का आधार है। कई बार आप सबने देखा सुना होगा, बाबा हमारे से बहुत सी बातों के मुरलियों में अव्यक्त बाप दादा दृढ़ प्रतिज्ञा कराते थे ना, हम दो दो हाथ उठा के भगवान के आगे से दृढ़ प्रतिज्ञा करते थे, हम ऐसा बन के दिखाएंगे, करके दिखाएंगे। किया है ना बहुतों ने, है? फिर बाबा कहते थे इनका वीडियो निकालो, फोटो निकालो, है कहते थे ना। भगवान के आगे हमने दृढ़ प्रतिज्ञा की, मुरली सुन के सो गए, दूसरे दिन मुरली सुनी कर्म में लगे, दूसरे दिन शाम तक पूछो कल बाबा से क्या प्रतिज्ञा की थी, तो क्या होता है? हुँ? कईयों को तो बात ही भूल जाती है, कईयों को याद भी रहती है तो कर लेंगे, बन जाएगा, हो जाएंगे, वो गेगे में बदल जाती है। और कई कुछ कर भी पाते हैं तो बहुत थोड़े लोग ही प्रैक्टिकल में कर पाते हैं। क्यों हमारी दृढ़ता साधारणता में बदल जाती है? क्यों हम चाहते हुए वैसा नहीं कर पाते? उसके बाबा ने चार कारण बताए। कौन कौन से याद है? चार बातें बताई, चार कारण दृढ़ता कम होने के। पर चिंतन, पर दर्शन, पर मत और पर संग। जब इन चारों बातों में बुद्धि जाती है किसी की भी, तो जो भी आपने संकल्प किया है, जो दृढ़ भगवान के आगे जो हमने दृढ़ संकल्प किया था, वो धीरे धीरे उसकी शक्ति कम होते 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 वो दृढ़ संकल्प से साधारण संकल्प बनकर रह जाता है। और जब साधारण संकल्प हो गया तो फिर कहते हैं हाँ कर लेंगे, आज नहीं तो कल कर लेंगे, हो जाएगा, बन जाएंगे। वो गेगे बदले, आज नहीं कल कर लेंगे, और फिर वो कल की कल ही हो जाती है। तो बाबा ने कहा इन चारों बातों से मुक्त बनो। चार, चारों शब्द में पर शब्द आता है ना, पर चिंतन, पर दर्शन, पर मत और पर संग। तो इन चारों परों को कट कर दो और एक पर लगा के रखो। पर उपकारी बनो तो निरंतर उड़ते रहेंगे। तो इस तरह से जो भी आपने लक्ष्य रखा है वो कभी भी उसकी दृढ़ता कम नहीं होनी चाहिए। अभी भी देखो लेटेस्ट का ही अनुभव मैं सुनाऊं। सिरसा बठिंडा हम होके आए, आप लोगों ने बहुतों ने देखा ही होगा।
तो जब मैं यहाँ से जा रहा था, मेरी हालत ये थी शरीर की, आत्मा की नहीं लेकिन शरीर की हालत ये थी। आत्मा तो बड़ी पावरफुल थी और उस आधार से उस कार्य में विजयी का, सफलता का बाबा से वरदान मिला कि पाँच दिन से मेरे को पाइल्स का ब्लड जा रहा था। हॉस्पिटल में दिखाया, दवाई ले रहा था, फिर भी कोई इफेक्ट नहीं। तो मैंने बाबा को कहा, मैंने कहा बाबा देखो आपकी श्रीमत से प्रोग्राम बना है, अब मुझे क्या करना है, जाना है नहीं जाना है वो आप बताओ, मैं वही करूँगा। अगर जाना है तो जाने से पहले ये गाड़ी ठीक होनी चाहिए। ऐसे मैंने निश्चय बुद्धि बनकर दृढ़ता के साथ बाबा को याद कर कहा और बाबा की तरफ से क्लियर इशारा मिला कि आप जाओ, यहाँ से आप शांतिवन जाएंगे तो आपको रिजल्ट मिलने लगेगा, सब बहुत बहुत कुछ ठीक हो जाएगा। और क्लियर टचिंग मिली कि आप शांतिवन में जाके बलवंत भाई की होम्योपैथिक दवाई लो, वो भी क्लियर टचिंग मिली। शांतिवन गए, एक तो हवा पानी चेंज हुआ, दूसरा वहाँ दवाई ली और उस भाई ने निश्चय बुद्धि बनकर ये बता दिया कि आप निश्चिंत होकर तीन प्रकार की दवाई दी और बहुत पावरफुल, और दवाई लेने के कुछ समय बाद ही उसका रिजल्ट मिलना शुरू हो गया। और उसी दिन रात तक तो मेरे को लगा कि मैं काफ़ी कुछ ठीक हो गया हूँ और वहाँ जाके तो लगभग मोस्टली ठीक ही था मैं। तो इस तरह से जहाँ दृढ़ता है तो दृढ़ता ही सफलता का आधार बनती है। कैसी भी हलचल की परिस्थितियाँ हो, वो सब के आप सब में रहते हुए उन पर विजयी बनकर सदा आगे बढ़ते रहेंगे। और हलचल के प्रभाव से मुक्त रहने के लिए जो मैंने पहले बात बताई कि बाबा जब भी जिस बात में जो हमें इशारा दे कुछ परिवर्तन का, श्रीमत दे कुछ करने को, होमवर्क दे, यदि तुरंत हम वैसा करके चलते हैं तो उसमें एक बहुत बड़ी सफलता समाई हुई होती है। क्योंकि बाबा वैसा बनने करने की शक्ति भी साथ साथ दे देते हैं और जो आत्माएं उसी समय प्रैक्टिकल करती हैं उनको उस कार्य में सहज सफलता अनुभव होती है। ये करके देखो आपसे होगा आपका भी अनुभव किसी बहुतों का, लेकिन मैं अपने अनुभव से बात बतला रहा हूँ, इसका अनुभव भी सुनाऊंगा मैं। दूसरा, अचल अडोल स्थिति बनाने के लिए एक बल एक भरोसा, भगवान पर भरोसा रख के चलें, एक को अपना पुरुषार्थ का आधार बनाए। क्योंकि हमने बाबा से प्रतिज्ञा की है कि बाबा कुछ भी हो जाए, कैसी भी समस्या परिस्थिति आए, लेकिन हम सदा ही आपका बनकर ही रहेंगे, कभी आपका हाथ नहीं छोड़ेंगे। सभी ने किया ना प्रतिज्ञा बाबा से। हम्म?
अगर इस प्रतिज्ञा को, इस वायदे को हम निभा कर चलते हैं तो कदम कदम पर आपको बाबा की मदद मिलती रहेगी। चाहे कितनी भी बड़ी से बड़ी समस्या क्यों न आ जाए, उसमें भी भगवान आपका साथी बनकर साथ निभाएगा। और तीसरा, हम अपने मन में जो सर्व के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रख के चलते हैं, तो उन शुभ भावना, शुभ कामनाओं में इतनी बड़ी शक्ति है कि वो कैसी भी नेगेटिव विचारों वाली आत्मा को बदलकर पॉजिटिव बनाया जा सकता है। एक व्यक्ति आपसे गलत व्यवहार करता है, दुख देता है, विघ्न डालता है, तंग करता है, डिसरिगार्ड करता है, क्या ऐसी आत्मा के प्रति हमारे मन में शुभ भावना रहती है या बदल जाती है? ज़्यादातर लोग कहते हैं बदल जाती हैं, कुछ एक कहते हैं रहती हैं। तो देखो, हमारे मन की यदि भावनाएं बदल गई तो उस आत्मा के पास भी नेगेटिव वाइब्रेशन पहुंचेंगे और वो भी हमारे प्रति नेगेटिव भावना रख के चलेगी, तो उसकी नेगेटिव भावना हमारी स्थिति को भारी बना देंगे, मन को विचलित करेंगे, योग में एकाग्र नहीं होने देंगे, पुरुषार्थ में विघ्न रूप बनेंगे। इसलिए भले कोई कैसी भी समस्या विघ्न रूप बनकर हमारे सामने आए, लेकिन हमें अपने मन में सदा ही शुभ भावना, शुभ कामना रखकर चलना है, क्योंकि बाबा ने हमको टाइटल दिया है कि बच्चे तुम्हें विश्व कल्याणकारी बनना है। विश्व कल्याणकारी अर्थात जिसके मन में सदा ही सर्व के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना, कल्याण की भावना रहती हो। कैसे रहेंगी ऐसी आत्मा के प्रति मन में शुभ भावना? उसके लिए चाहिए आत्मा में ज्ञान और योग का बल निरंतर इमर्ज रूप में रहना चाहिए, तभी भावनाएं शुभ श्रेष्ठ कल्याणकारी रहेंगी, अन्यथा ज़्यादातर लोगों की भावनाएं बदली जाती हैं। तो जहाँ पर हमारे मन में सर्व के प्रति शुभ भावना है, तो कैसे उनके आधार से एक नेगेटिव विचारों वाली आत्मा को बदला जा सकता है? सुनिए इन तीन बातों के ऊपर ही अनुभव। एक तो बाबा की श्रीमत को, आज्ञा को हम तुरंत प्रैक्टिकल करते हैं तो सहज सफलता मिलती है, और एक बार एक भरोसे के ऊपर आधार से कैसे बाबा हमारा साथी बनकर साथ निभाता है, कैसे शुभ भावनाओं के प्रयोग से एक नेगेटिव विचारों वाली आत्मा को परिवर्तन किया जा सकता है। ये बात उस समय की है जब हम मधुबन निवासी नहीं बने थे, आज से करीब उनतालीस साल पहले की। मुझे अड़तीस साल हो गए यहाँ रहते हुए। तो फरीदाबाद हरियाणा से जैसे बहन जी ने बताया ज्ञान मिला था, तो वहाँ क्लास में बाबा की मुरली सुन रहे थे, वहीं सर्विस करते थे। तो उस मुरली में बाबा ने कहा, किसी भाई बहन के मन में संकल्प आया होगा कि बाबा हम घर गृहस्थी वाले हैं तो हमें सेवा के लिए टाइम नहीं मिलता, तो कैसे हम आपकी आपके बच्चों या ज्ञान सुनाने की सेवा करें, कैसे सर्विस करें।
तो बाबा ने उसका जवाब दिया मुरली में कि कोई बात नहीं बच्चे, टाइम नहीं मिलता तो आप अपने सगे संबंधियों के पास पत्र तो लिखते हो, उसी में दो शब्द ज्ञान के लिख दो, उससे भी किसी को तीर लग सकता है। वो बात मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने कहा हाँ ये बात तो सही है, और मैं कई दिन से पत्र लिखने का सोच भी रहा था। तो संडे का दिन था, छुट्टी का क्लास किया और सीधा कमरे पे जाके पहले यही काम किया। सबसे पहले लेटर लिखा एक बहन को, जिस जो भी लेटर लिखना था समाचार उसमें लिखा। लास्ट में लिखा कि यदि आप मनुष्य देवता बनना चाहते हो तो, दूसरा पॉइंट यदि आप सृष्टि के आदि मदंत का ज्ञान जानना चाहते हो तो, तीसरा पॉइंट यदि आप सतयुग में जाना चाहते हो तो, चौथा पॉइंट भी कुछ लिखा था मुझे अभी याद नहीं। तो ऐसे चार बातें लिखी और इन बातों को आप जानना चाहते हो तो नीचे सेंटर का एड्रेस लिख दिया, वहाँ पर पहुँच जाएं, ये सारी बातें आपको जानने को मिलेंगी। तो ऐसे हमने लेटर डाला उसी दिन और वो लेटर पहुंचा। जिस बहन को लेटर डाला उसने वो लेटर मिला, पढ़ा और जैसे बाबा ने कहा वैसे ही वो पढ़ती उसको बातें तीर की तरह लगी और उसी समय गई, वो सेंटर पर पहुंची, ज्ञान सुनार कोर्स किया और ज्ञान में चल पड़ी। तो जैसे बाबा ने कहा वैसे किया, तुरंत उसकी सफलता मिली। अब आगे चल के क्या होता है आप सब जानते हैं, एक चले एक नहीं चले तो फिर आपस में उनमें लड़ाई झगड़ा होने लगा। पति कहता है कि नहीं आपको वहाँ नहीं जाना है सेंटर पर। वो बहन कहने लगी आप जो कुछ कहेंगे हम सब कुछ करेंगे, लेकिन सेंटर पर जाना बंद नहीं कर सकते। इतना एक निश्चय बुद्धि और बाबा पर भरोसा। तो बातचीत बढ़ती गई बढ़ती गई, लड़ाई झगड़ा भी हुआ, कई बार उसको मारा पीटा भी, और लास्ट में उसने यही फैसला कर दिया कि मुझे नहीं चाहिए, घर से निकल जाओ, या तो आपको वहाँ जाना बंद करो नहीं तो घर से निकल जाओ। तो वो बाबा को याद कर कहने लगी कि बाबा देखो, मैं आपके भरोसे ये आज घर छोड़कर जा रही हूँ, आप मेरे जीवन के जिम्मेवार हो, आप देख लेना, मैं आपको नहीं छोड़ सकती, घर छोड़ सकती हूँ, आप मेरे जीवन के जिम्मेवार हो, आपकी श्रीमत पर मुझे चलना है। ऐसे बाबा को दिल से याद कर और वो घर से निकल जाती है। चलो अकेला व्यक्ति कुछ हिम्मत करे, लेकिन दो बच्चे और इसके साथ में सब छोटे छोटे बच्चे दोनों, चलो अकेला व्यक्ति तो कुछ चलो कुछ कर ले, लेकिन बच्चे भी, क्योंकि बाप की भेंट में माँ से ज़्यादा प्यार होता है बच्चों का, छोटे बच्चों का, तो तो वो भी मम्मी हम भी आपके साथ ही चलेंगे, तो उनको भी साथ लेकर घर से उनको कुछ भी लेने नहीं दिया। अब आज के समय में आप सोच सकते हैं ऐसे कोई अकेली बहन घर से निकलना और दो बच्चे उसके साथ में जिसका कोई आधार नहीं, तो है ना एक निश्चय की बात, एक भगवान पर भरोसे की बात। तो ऐसे वो घर से निकल कर सेंटर पर पहुंचती है, बहनों को सारा समाचार बताती है। तो बहनें कहती हैं भाई ये तो आपके आपसी घर की बात है, यहाँ सेंटर पर रखने का तो कोई ऐसा नियम नहीं है, लेकिन आपके छोटे छोटे बच्चे हैं तो इनका जीवन निर्वाह करने के लिए आपको कुछ तो करना पड़ेगा। तो वो लोग यहाँ सेंटर पर डेयरी वाला भाई आता है, एक दूध देने वाला, उससे आप मिल लीजिए, यदि वहाँ उसको कुछ काम मिल जाता है उसके वहाँ तो अच्छा रहेगा, उससे बच्चों का गुजारा होता रहेगा और आपका भी जीवन निर्वाह होता रहेगा। तो बोल ठीक है। तो उस दिन रात होने लगी थी, तो सेंटर के पास में कोई झुग्गी झोंपड़ी खाली पड़ी थी, उसमें बच्चों को सुला दिया, खुद बैठ के बाबा को याद करने लगी। बाबा को याद करते करते कहती है, बाबा मैंने क्या ऐसा पाप कर्म किया जो आज मुझे उसकी इतनी बड़ी सज़ा भोगनी पड़ रही है। सब घर बार छोड़कर कोई आधार नहीं, मैं आपके भरोसे मुझे सब कुछ करना पड़ रहा है। तो ऐसे बाबा को याद करते करते उसको नींद आ जाती है और नींद में वो स्वप्न देखती है कि ब्रह्मा बाबा उसके पास आते हैं और कहते हैं कि बच्ची कोई चिंता फिक्र करने की, डरने की आवश्यकता नहीं है, बाबा आपके साथ है और जो होगा सो अच्छा होगा, कल्याणकारी होगा। तो ऐसा जब बाबा कहता आकर तो बस उसके अंदर एकदम शक्ति आ जाती है और वो बस खुशी उमंग उत्साह में आ जाती है। डेयरी वाले भाई के पास जाती है, वहाँ ज्ञान सुनाना शुरू कर देती है। और ज्ञान तो सबको अच्छा ही लगता है, तो सुनने के बाद कई भाई बहन पूछते हैं भाई आप कहाँ रहते हो, क्या करते हो? तो बोले हमारा तो कोई ठिकाना नहीं है, घर से पति ने निकाल दिया है। तो उनको बड़ी तरस आई, तो बोले आपके साथ ऐसा हुआ तो यहाँ तीन मंजिल के ऊपर हमारा कमरा खाली है, उसमें आप रहो, सब कुछ प्रबंध हम देंगे और जो आपसे काम हो काम करो और आराम से आ रहो। तो सब कुछ प्रबंध उसको वहाँ मिल जाता है और डेली का वहाँ ज्ञान सुनाना शुरू कर देती है, जो उससे काम होता है काम करती है। और बहन जी वहाँ की क्लास कराने लग जाती है, गीता पाठशाला खुल जाती है। उस समय कुछ उसके कुछ समय बाद गवर्नमेंट से गरीबों को ज़मीन मिल रही थी, तो जो लेडीज वकील डेयरी वाला भाई था उसकी युगल थी लेडीज वकील, तो उस बहन ने उसके लड़के के नाम से एक फॉर्म भर के भेज दिया, उनका नंबर आ गया और छोटा सा एक प्लाट और पाँच हज़ार रुपये गवर्नमेंट की तरफ से उनको फ्री मिल गए। तो देखो एक तरफ बाबा के निश्चय के ऊपर उसने पुराना सब कुछ छोड़ दिया, तो दूसरी तरफ बाबा ने उसको सब कुछ दिला दिया। तो उसके ऐसे रहते रहते चार पाँच साल बीत जाते हैं। चार पाँच साल के बाद उसके पति को संकल्प आता है कि भाई छोटे छोटे बच्चे थे, मैंने उनको घर से निकाल दिया, पता नहीं भूखे प्यासे कहाँ होंगे, मैं उनका पता करूँ। तो सेंटर पे आके पहुँचता है, बहनों से पूछता है भाई इस नाम से कोई माता आती थी वो कहाँ है? तो बोले फलानी जगह रहती है। वहाँ जाकर देखता है तो पक्का मकान, रहने की सारी सुविधाएं, बड़े ठाट बाट से वो रह रही है वहाँ। तो ये सब कुछ देख कर उसकी बुद्धि परिवर्तन होने लगती है कि वाकई में इनका बाबा कोई छोटी मोटी शक्ति नहीं जिसके पीछे इतना इतने इतना बड़ा त्याग किया राज, इसको फिर भी सब कुछ मिला हुआ है। तो ये देखकर वो कहता है कि क्या मैं भी आपके पास रह सकता हूँ, इस ज्ञान में चल सकता हूँ? तो बाबा ने तो कहा ही बच्चे तुम्हें अपकारियों पर भी उपकार करना है, तो भाई जैसा भी है तो उसी का ही पति। तो बोल ठीक है रहो। तो वो भी उनके साथ रहने लग जाता है और ज्ञान में चल पड़ता है। लेकिन बहुत कमज़ोर आत्मा थी। किसी ने ज्ञान सुनाया, थोड़ा रुको ताली लास्ट में बजाना, बस मैं दो मिनट में पूरा कर रहा हूँ। <laughs> तो तो है तो उसी का ही पति जैसा भी है, तो वो रहने लग गया। और देखो कर्मों का हिसाब किताब ऐसा होता है, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, लेकिन वो आपको कहीं भी छोड़ेगा नहीं, वहाँ भी पहुँच जाएगा वो व्यक्ति, उसके द्वारा चुकतो ही करना पड़ेगा। तो रहते रहते उनका कुछ समय के बाद फिर वही लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया, क्योंकि उस आत्मा के साथ कुछ कर्म का हिसाब किताब था। तो ऐसे एक साल लड़ाई झगड़े में बीता और उसके बाद उसको अचानक हार्ट अटैक हुआ और उस भाई ने शरीर छोड़ दिया। और जब शरीर छोड़ दिया तो उस आत्मा के निमित्त बाबा को भोग लगवाया गया। संदेशी भोग लेके वतन में गई, बाबा ने उस आत्मा को इमर्ज किया। संदेशी को देखकर वो व्यक्ति जोर जोर से रोने लग गया वो आत्मा। तो संदेशी ने पूछा, भाई क्या बात है, क्यों रोते हो? तो कहा कि मेरे बच्चों को कहना मैंने उनको बहुत दुख दिया, तंग किया, मेरे से बड़ी गलती हो गई, मेरे को माफ़ कर दें। ऐसा वो बाबा के पास जाकर आत्मा अपने कर्मों का, किए हुए कर्मों का पश्चाताप कर रही थी। फिर बाबा ने आके बताया कि देखो बच्चे, इस आत्मा को बाबा का ज्ञान मिला, लेकिन इसने कोई अपना पुरुषार्थ नहीं किया, उन बच्चों को फिर भी दुख देता रहा, तंग करता रहा। लेकिन इनके, इसके जो बच्चे थे, चाहे इसने उनको कितना भी दुख दिया, तंग किया, लेकिन उनके मन में सदा ही इस आत्मा के प्रति शुभ भावना, शुभकामना रही। तो आज उनकी शुभ भावनाओं के फल स्वरूप आज इस आत्मा को बहुत ही ऊंचे घराने में जन्म मिला है। ये बाबा ने उसका रहस्य बताया। तो इस तरह से हम इन कुछ एक बातों को अपने पुरुषार्थ का आधार बना के चलें तो एक अचल अडोल स्थिति बनाकर निरंतर आगे बढ़ते उड़ते उड़ाते रहेंगे, बाप समान बन जाएंगे। तो यही हमारी आप सभी महान आत्माओं के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना है। omshanti.
शांति। तो अवश्य ही Halchal me Achal रहने की सुंदर युक्ति आपने प्राप्त की।